जोतिशास्त्र में कुल 12 राशियों का जिक्र किया जाता है जोतिशास्त्र कहता है कि जिस तरह रंग, रूप, व्यहवार, आदी से कोई भी व्यक्ति एक जैसे नहीं हो सकते ठीक उसी प्रकार दो अलग-अलग राशी में जन्म लेने वाले व्यक्ति भी एक जैसे नहीं हो सकते इनके सोच, समझ, बोलने और निर्ने लेनी की शमता अलग होती है मगर इसमें कोई दोराय नहीं कि हर राशी के लोगों में कोई न कोई खूबी जरूर होती है आज हम आपको बताएंगे कि कौन सी राशी वालों का IQ लेवल कमाल का होता है यानि कि कौन सी राशी हैं जिनका दिमाग बहुत तेज चलता है मिथुन राशी, जो तिशास्ट के अनुसार मिथुन राशी के लोग काफी बुध्यमान माने जाते हैं इनका IQ लेवल बहुत तेज होता है मिथुन राशी वाले लोगों के पास हर सवाल का जवाब होता है बिजनस के मामले में ये बेहद किसमत वाले होते हैं अपने दिमाग के दम पर ये खूब दंदौलत कमाते हैं और हर शेत्र में सफलता हांसिल करते हैं कन्याराशी वाले जोतिशास्त के अनुसार कन्याराशी का स्वामी ग्रह बुद्ध है और बुद्ध के प्रभाव से ही यह बहुत अधिक बुद्धिमानी होते हैं कन्याराशी वाले जातों के पास सोचने समझने की शमता कमाल की होती है ये अपना दम पर खुब सपलता हासिल करते हैं और अपने जीवन में आगे बढ़ जाते हैं वादविवाद में इन्हें कोई नहीं हरा सकता व्रिश्चिक राशी में जनमें लोग दिमाग के काफी तेज होते हैं इन राशी वालों का स्वामी ग्रहम मंगल है इसलिए इसमें आत्मविश्वास की कोई कमी नहीं होती ये लोग किसी कब ही आसानी से दल जीत लेते हैं ये राशी वाले अपने करियर में खूब आगे भढ़ते हैं ये अपनी तेज बुद्धी का इस्तमाल जीवन में खूब करते हैं और आगे बढ़ते चले जाते हैं मकर राशी जो तिशास्त के अनुसार इन राशी के लोगों को भी काफी तेज माना जाता है इन राशी वालों का IQ लेवल बहुत अच्छा होता है ये राशी वाले नए नए आईडियाज इस्तमाल करके जीवन में खूब सफलता पाते हैं रिस्क में बिलकुल पीछे नहीं हटते और खूब धन कमाते हैं कुम्भराशी वाले लोग काफी इंटेलिजन्ट और बुद्धीमान माने जाते हैं इन लोगों कभी आईक्यू लेवल बहुत तेज होता है ये लोग अपने जीवन में खूब धन कमाते हैं इन्हें कभी कोई हरा नहीं सकता